आज मैं बनाने वाली हूँ खूब सारे मसाले में लटपट मसालेदार paneer. देखिए इसका टेक्सचर देखने में कितना अच्छा लग रहा है। ये खाने में भी उतनी ही टेस्टी है। बहुत ही इजी और झटपट बनने वाला एक आसान रेसिपी है। आइए चलिए इसे बनाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल में। Let's get start. सबसे पहले मैं यहाँ paneer के कुछ पीसेस ले लेती हूँ। इसमें मैं थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर लगा के इसे अच्छे से मिक्स करके इसे रख दूँगी। इससे paneer का कलर फ्राई करने के बाद में बहुत ही अच्छा लगता है। अब मैं एक फ्राइंग पैन लूँगी। मैं इसमें थोड़ा सा तेल डालूँगी और अब मैं इन paneer के पीसेस को फ्राई करूँगी। इसे बहुत ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करना है। मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड में आपको दिखा रही हूँ ताकि रेसिपी आपको जल्दी समझ आ जाए और आप बोर भी ना हो। paneer हमारा फ्राई हो चुका है। अब मैं इन paneer के पीसेस को निकाल रही हूँ। सेम फ्राइंग पैन में मैं दो तेज़पत्ता, आधा चम्मच ज़ीरा, एक टुकड़ा दालचीनी, दो तीन इलायची डालूँगी और इसमें मैं डाल रही हूँ एक मीडियम साइज़ का प्याज। प्याज को हमें हल्का देर तक फ्राई करना है। थोड़ा सा जब ये फ्राई हो जाए तो मैं डाल रही हूँ यहाँ पे कुछ काजू के पीसेस और एक मीडियम साइज़ का टमाटर। इन सारे चीज़ों को मुझे फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस इसका कच्चापन निकल जाए उतना फ्राई करना है। और इसमें मैं पानी ऐड कर रही हूँ। पानी ऐड करके एक बॉयल जब आ जाएगा तो मैं इसे निकाल के मिक्सी में ग्राइंड कर लूँगी। ग्राइंड करने से पहले मैं दोनों तेज़पत्ता निकाल दे रही हूँ। अब मैं दूसरे पैन में ले रही हूँ तेल। तेल में अब मैं ऐड कर रही हूँ हमारा पिसा हुआ पेस्ट। इस पेस्ट में मुझे कुछ स्पाइसेस ऐड करना है, लेकिन ये पेस्ट ना जले इसके लिए मैं थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करूँगी। अब मैं इसमें बाकी के स्पाइसेस मिला के इसको भूनूंगी। स्पाइसेस में मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अगर आपको तीखा नहीं पसंद है तो लाल मिर्च पाउडर को स्किप कर दीजिए। एक चौथाई हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और कुछ काली मिर्च। इन सारे मसालों को मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी।
सारे मसाले जब अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें मैं डालूँगी दो टेबलस्पून दही। दही डालने से इसकी ग्रेवी की टेक्सचर बहुत ही अच्छी आती है। इसको भी अच्छे से मैं मिक्स कर दूँगी। अब इसमें मैं डाल रही हूँ नमक, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ फ्राई किया हुआ paneer. अब इन सारे चीज़ों को अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा पानी और इसे एक बॉयल आने तक मैं इसे थोड़ा देर और पका लूँगी। ये अच्छे से बॉयल हो गया है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ कसूरी मेथी। गैस का फ्लेम में कर रही हूँ ऑफ। डिश हमारा हो गया है रेडी। अब मैं इसे निकालती हूँ। ट्राई ज़रूर करिएगा इस रेसिपी को। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक stay happy and stay safe.